ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कुछ दिन पहले फादर्स डे पर अपने वालिदैन को मुबारकबाद पेश करते कुछ पोस्ट हमने देखी। वो वालिदैन के साथ सेल्फी लेकर सोसिअल मीडिया पर पोस्ट किए जाते हैं, पर क्या सिर्फ सोसिअल मीडिया पर मदर्स डे या फादर्स डे मनाने से बच्चों की जिम्मेदारियां ख़त्म हो जाती हैं? कहते हैं नेक औलाद माँ बाप के लिए सदक़े जारिया है। वैसे तो इस्लाम में मदर्स फादर्स डे का कोई वजूद नहीं है और ना ही बुढ़ापा घर बनाने का। दीनी किताबों में लिखा है, फिर किसी भी मजहब धर्म की हो, बाप जन्नत का दरवाज़ा है और माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। सिर्फ माँ बाप की अहमियत सोसिअल मीडिया तक महदूद होती दिखाई दे रही है। घर में वालिदैन अब बेबसी की ज़िंदगी गुजारते नजर आ रहे हैं। बुढ़ापा घरों में आखिरी वक्त तिल तिल मर के ज़िंदगी गुजारते बुजुर्ग देखते रहते। कभी आप किसी बुढ़ापा घर या ओल्ड एज होम में जाएंगे तो हर बुजुर्ग की अपनी एक दास्तान, एक कहानी होगी। क्या वाकई जिन वालिदैन ने अपने लुक़मे तक तुम्हारे हलक में डालकर परवरिश फरमाई, आज इतने बोझ हो गए कि इन्हें किसी सड़क के किनारे छोड़कर बेटा चला जाता है, बहू बेटा मिलकर किसी अस्पताल के बेंच पर बिठाकर छोड़ के चले जाते हैं। कोई पहचान वाला पहचान कर फिर से इन्हें अपने घर ना लाए, इसलिए किसी दूसरे गांव जाकर बड़े अस्पताल या बस स्टैंड पर छोड़कर इन्हें चले जाते हैं। आखिर क्या जवाब दोगे अल्लाह को? क्या तुम्हें बुढ़ापा नहीं आने वाला है क्या? आज मुसलमान भी यहूदी मुशरिक की तरह सोचने लगा है। जवानी के कुछ लम्हात बीवी बच्चों के साथ गुजरते वक्त इन्हें यह एहसास नहीं रहता कि जवानी के कुछ लम्हात गुजर जाने वाले हैं। आज तुम्हारे वालिदैन जहां खड़े हैं उसी जगह पर तुम्हें भी खड़ा होना होगा। बुढ़ापा इम्तिहान है और इस इम्तिहान के जरिए सबको गुजर कर जाना है। इसलिए इस्लाम ने मुसलमानों को वालिदैन के बारे में बार बार तंबीह दी और कहा कि माँ बाप की तरफ मुस्कुरा कर देखना मकबूल हज करने के बराबर है। पर अक्सर देखा यह जाता है कि बेटा साल में उम्रा और बार बार हज तो करता है, पर घर में वालिदैन के साथ बुरा सलूक करता है। दुनिया में सभी रिश्ते मतलबी हो सकते हैं, पर माँ बाप हमेशा अपने बच्चों का बेहतर सोचते हैं। कई वालिदैन अपनी औलाद बुरा सलूक करने के बावजूद किसी के सामने जिक्र तक नहीं करते, इसलिए कि कहीं बेटे की बदनामी ना हो जाए। किस हद तक ख्याल रखते हैं माँ बाप। माँ जिंदगी की तारीख राहों में रोशनी का मीनार है तो बाप ठोकरों से बचाने वाला मजबूत सहारा होता है। वालिदैन की दुआओं से ज़िंदगी की रौनक होती है। बाप एक ऐसी किताब है जिस पर बहुत से तजुर्बे तहरीर होते हैं तो ज़िंदगी गुजारने के लिए रहनुमाई करते हैं। इसलिए कभी अपने से दूर मत रखिए, वालिदैन को अपने से दूर मत रखिए। वालिदैन हमेशा बच्चों की हिम्मत बढ़ाते हैं। जब किसी मुश्किल की वजह से इंसान को हालात थका देते हैं, उस वक्त सिर्फ वालिदैन का यह कहना कि मेरा बेटा बड़ा हिम्मत वाला है। किसी बुजुर्ग का कौल है, अगर तुम सत्तर साल तक खाने काबा का तवाफ़ करके इसकी नेकियां अपने माँ बाप को हदिये के तौर पर पेश करते रहोगे, तब भी एक आंसू के कतरे का बोझ हल्का नहीं कर सकते जो तुम्हारी बदसलूकी की वजह से तुम्हारे माँ बाप की आंखों से गिरा हुआ हो। माँ बाप के सामने ऊंचा ना बोलना, वरना अल्लाह तुम्हें नीचा कर देगा। हमारे शहर में बेशुमार वाकियात पेश आ रहे हैं। कई मामले जमातों में पहुंचे हैं तो कई अदालत का दरवाज़ा तक खटखटा रहे हैं। ऐसे भी मौजूद हैं जो दूसरों को आखिरत के बारे में समझाते रहते हैं, पर घरों में माँ बाप से सलूक ठीक से नहीं करते। यहाँ तक कि किसी मर्ज में मुब्तला होने पर दवाइयाँ तक नहीं देते। अच्छे घरानों के वालिदैन कुछ रुपयों की दवाइयों के लिए सरकारी अस्पतालों में बुढ़ापे में कतार लगाए खड़े रहते। किस दौर में हम जी रहे हैं? हम क्या वाकई खौफ खुदा नहीं रखते? क्या कयामत के दिन तुम्हें अल्लाह के सामने जवाबदेह नहीं होना है? यकीन जानिए, जो भी बच्चे वालिदैन से बदसलूकी कर रहे हैं, अपनी आखिरत के साथ साथ दुनिया भी बर्बाद कर रहे हैं। हमने यह भी देखा है कि अक्सर बेटे शादी के बाद वालिदैन से रवैया तब्दील कर देते हैं। बहुत कम लोग बचे हैं जो वालिदैन की कदर कीमत करते हैं, और यकीनन मुबारकबाद है कि काबिल हैं वो लोग जो कामयाब ज़िंदगी की दलील है, जिनके लिए वालिदैन दिल से हमेशा बच्चों के लिए दुआएं देते हैं। बेटियां दूसरों के घरों में ब्याह दी जाती है, पर माँ बाप की फ़िक्र अक्सर बेटियां ही करती रहती है। कहते हैं अगर बेटियां नहीं होती तो माँ बाप के जनाजे सन्नाटे में उठते हैं। अगर आप माँ बाप के लिए दुआ करना छोड़ दोगे तो तुम्हारी रोज़ी में तंगी आएगी। आप कभी आप इस बात पर भी गौर करना कि माँ बाप तमाम ठोकरों को बर्दाश्त कर सकते पर औलाद की ठोकर को बर्दाश्त नहीं कर सकते, और इसी वक्त वो अंदर से टूट जाते हैं। औलाद की ज़िंदगी का सबसे बुरा वक्त वह है जब औलाद के डर से वालिदैन अपनी ज़रूरत और नसीहत करना छोड़ दें। कहते हैं हज़ारों की कमाई एक तरफ पर बाप के हाथ से मिला दस का नोट उसकी बराबरी नहीं कर सकता। औलाद को कदर करनी चाहिए उन हाथों की जिन हाथों ने बच्चों की ज़िंदगी की बुनियादें मजबूत करते करते अपने हाथों में लाठियाँ और तस्बीह पकड़ ली। सही मुस्लिम की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबा फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद हो। सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल कौन है वो शख्स? नबी ने फरमाया, जिसने अपने वालिदैन को या इनमें से किसी एक को बुढ़ापे में पाया और खिदमत ना करे जन्नत में दाखिल नहीं हो पाएगा। आज हमारे माशरे पर हालात आ रहे हैं तो कहीं वालिदैन की नाफरमानी भी एक वजह हो सकती है। किस बुराई में हम मुब्तला नहीं है बताइए। आज औलाद की बदसलूकी से वालिदैन की बड़ी तादाद परेशान है। जब माँ बाप की दुआएं बच्चों की ज़िंदगियाँ संवार सकती है तो माँ बाप तो माँ बाप की बददुआएं भी तुम्हें जलील कर सकती है। और अगर माशरे का अक्सर नौजवान इसमें मुब्तला हो तो आसमान वाला कभी खैर के फैसले नहीं कर सकता। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।